दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका आपके ही अपने चैनल Filmy Aadmi पर। दोस्तों आज मेरी आवाज़ में थोड़ा सा नरम नज़र आ रही होगी। क्या है कि मैं हमेशा जो इंट्रोड्यूस करता हूँ बहुत ही थोड़ा जोर शोर से एक्साइटमेंट के साथ करता हूँ, लेकिन आज जिस फिल्म का हम रिव्यू करने वाले हैं वो कोई इतनी ज़्यादा एक्साइटमेंट वाले टॉपिक पर नहीं नहीं बनी है, बहुत ज़्यादा खुशी या उत्सव वाले टॉपिक पर नहीं बनी है, एक सीरियस मुद्दे को उठा रही है वो फिल्म। इसलिए मैंने सोचा कि आवाज़ को थोड़ा सा नरमी के साथ रखा जाना चाहिए, क्योंकि इसमें ऐसे कोई खुशी व्यक्त करने वाली बात नहीं है। खुशी बस इस बात की है कि इस मुद्दे को किसी ने तो हिम्मत उठाई, इस मुद्दे को दिखाने की, जनता के सामने लाने की, इस बात की हमें खुशी है। लेकिन ये मुद्दा ऐसा है कि आप चाह कर भी अपने जुबां पे खुशी नहीं ला सकते। जी हाँ, तो आज हम रिव्यू करने वाले हैं फिल्म the Kashmir files का, डायरेक्टर Vivek Ranjan agnihotri की फिल्म the Kashmir files का, जो आज रिलीज हुई है। हमने ये जाके फिल्म देखी, मैंने ये फिल्म देखी है, और क्या रहा मेरा रिव्यू उसके प्रति, लोगों का रिव्यू क्या रहा। लेकिन उसके पहले कि मैं अपना रिव्यू बताऊं इस फिल्म के बारे में, आप ये क्लिप जरूर देख लें। कोई भी फिल्म का रिव्यू करने से पहले दर्शकों का रिस्पांस जानना जरूरी होता है। तो मेरे ख्याल से ये क्लिप अब जब, जब आप देखेंगे तो आपको कुछ ना कुछ अंदाजा हो जाएगा कि ये रिव्यू कैसा रहने वाला है और जनता पर इस फिल्म का क्या प्रभाव पड़ा है, स्पेशली उन लोगों पे जिनको लेके ये फिल्म बनाई गई है। आप ये क्लिप जरूर देख लें एक बार।
We are very thankful to you.
अरे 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 क्या कर रही हैं आप, क्या कर रही हैं?
We are very thankful to you to bring our story out.
हमारे साथ क्या हुआ आपको? आपके बगैर कोई नहीं कर सकता था। जो ही आप आए मुझे लगा आपके पैर छू लूं। आपने हमारा दर्द, आपने हमारा दिल, जो वो औरत ने किया वो हमने सब ने देखा, वो हम सब ने देखा। मुझे लगा मुझे कुछ हो जाएगा
पानी पानी
आप हमारे लिए भगवान है। ये बच्चा, तुम्हारा जीवन बहुत सफल हो जाए, तुम बहुत आगे निकल जाओ बच्चे, तुम बहुत आगे निकल जाओ मेरे बच्चे, बहुत आगे निकल जाओ तुम। मेरा आशीर्वाद है मेरा बेटा, बहुत आशीर्वाद है। मेरे घर में मेरे छोटे चाचा को ऐसा ही मारा, आप हमारे भगवान हो।
उम्मीद है कि आपने क्लिप पूरी देखी होगी और अच्छे से समझ ली होगी कि किस तरह की ये फिल्म है। तो जी हाँ, हम बात करने वाले हैं आज the Kashmir files के बारे में, जो बनी है सन उन्नीस सौ नब्बे में कश्मीर में हुए कश्मीरी पंडितों के जेनोसाइड के ऊपर। जी हाँ, जेनोसाइड शब्द क्यों बोल रहा हूं ये आपको धीरे धीरे समझ आ जाएगा। कश्मीरी पंडित्स के साथ जो अत्याचार हुए हैं उन्नीस सौ नब्बे में, जनवरी के महीने में, उन्नीस जनवरी उन्नीस सौ नब्बे में जो हुए हैं, उसके ऊपर ये बेस्ड फिल्म है। किस तरह से कश्मीरी पंडितों को उनके ही घर से भगा दिया गया जबरदस्ती, बंदूक की नोक पे, धर्म परिवर्तन के नाम पे, ये इस फिल्म में दिखाने की कोशिश की गई है। बहुत सीरियस मुद्दा है और ये एक ऐसी फिल्म है जिसके बारे में जब इसका ट्रेलर आया था किसी ने कोई बात नहीं की थी, स्पेशली बॉलीवुड के जो कुछ सो कॉल्ड माफियाज जो हैं, किसी ने कोई बात नहीं की थी। बड़े से बड़ा फिल्म रिव्यू चैनल आप ले लें, जो सबसे बड़े बड़े फिल्म रिव्यू चैनल्स हैं, मीडिया हाउसेस के भी और यूट्यूब पर भी बड़े से बड़े मिलियंस ऑफ सब्सक्राइबर्स हैं, मिलियंस ऑफ फॉलोअर्स हैं, लाखों लोग देखते हैं। बड़े बड़े फिल्म रिव्यू चैनल्स ने भी इस फिल्म के ट्रेलर आने के बाद ट्रेलर का रिव्यू तो छोड़िए, फिल्म की बात तक करने से मना कर दिया था। और आज आप गूगल पे सर्च करके डालिए the Kashmir files, उन सभी बड़ी बड़ी कंपनियों के जो ट्रेलर आने के बाद फिल्म का रिव्यू करने से मना कर रहे थे, सबके आपको वीडियोस दिखाई देंगे इस फिल्म का रिव्यू करते हुए। तो आप सोच सकते हैं जिस फिल्म के बारे में कोई बात नहीं कर रहा था उस फिल्म की ताकत और जो रिस्पॉन्स आज मैं देख के आया हूं सिनेमा हॉल में, ये होना लाजमी है। बड़ी बड़ी कंपनियों के चैनल्स पे और उनकी साइट्स पे जाके आप देखें, इस फिल्म का रिव्यू आपको मिलेगा। हालांकि मेरा सुझाव ये है कि वो आप ना देखें, उसके बजाय जो छोटे छोटे यूट्यूब पे जो फिल्म रिव्यूज जिसने शुरू किए हैं, इंक्लूडिंग मी, मैं अपनी बड़ाई नहीं कर रहा हूं, लेकिन हम आपको ऑनेस्ट ट्रूथ बताएंगे। वो बड़े बड़े लोग जो फिल्म रिव्यूज करते हैं, क्योंकि अब जब लोगों का सपोर्ट मिल रहा है फिल्म को, तो अब जो है उनकी थोड़ी सी जो है मटिया पीड़ित हुई है, तो इसलिए वो जानबूझ के ऐसा रिव्यू देने की कोशिश करेंगे कि लोग फिल्म देखने ना जाएं, क्योंकि कुछ उनके रिव्यूज पढ़ के मुझे भी ये नजर आया है। तो आप ये फिल्म देखने जरूर जाएं। चलिए अब फिल्म की बात कर लेते हैं। ये फिल्म शुरू होती है कृष्णा पंडित नाम के कैरेक्टर से। जी हाँ, कृष्णा पंडित जो दर्शन कुमार प्ले कर रहे हैं। कृष्णा पंडित ए एन यू नाम के कॉलेज में पढ़ते हैं, जो बेसिकली जे एन यू दिखाना चाह रहे हैं डायरेक्टर। ए एन यू नाम के कॉलेज में पढ़ते हैं और वहां के प्रेसिडेंशियल छात्र संघ के चुनाव में खड़े होने की ये तैयारी कर रहे हैं एज अ प्रेसिडेंट की पोस्ट के लिए। तो इनको किस तरह से ब्रेन वॉश किया जाता है इनके एक प्रोफेसर के द्वारा, वो प्रोफेसर जो है प्रोफेसर मेनन, जिनका रोल प्ले कर रही है Pallavi Joshi जी, जो इस फिल्म के डायरेक्टर Vivek agnihotri जी की वाइफ है, तो वो प्ले कर रही है प्रोफेसर। और किस तरह से कृष्णा पंडित का ब्रेन वॉश करने की कोशिश की जाती है, उसे गलत सलत इंफॉर्मेशन देके। लेकिन कृष्णा पंडित में एक क्यूरियोसिटी जागती है और वो जाता है कश्मीर ये समझने के लिए कि दरअसल हुआ क्या था, जो उसे इंफॉर्मेशन दी गई क्या वो सही है या वो गलत है। एक क्यूरियोसिटी उससे इसलिए भी जागती है क्योंकि कृष्णा खुद एक कश्मीरी पंडित है और उसके दादाजी पुष्कर जी, यानी जो रोल Anupam Kher जी ने प्ले किया है, टोटल कहानी एक्चुअली स्टोरी उनकी है, लेकिन मुख्य नायक जो है दर्शन कुमार है, जो उनके पोते बने हैं। तो पुष्कर जी Anupam Kher जी कैरेक्टर जो उनके दादाजी बने हैं। तो जब कश्मीर में ये जो दुर्घटनाएं हुई, जो जेनोसाइड हुआ कश्मीरी पंडित्स का, तो उनका परिवार भी उसमें था, उनके साथ भी हुआ था। और दर्शन कुमार का जो कैरेक्टर है वो बहुत छोटा था, बच्चा था, पूरे परिवार को गोली मार दी गई थी। तो और लेकिन दर्शन कुमार को यही बताया गया था कि वो सिर्फ एक्सीडेंट था, दादाजी ने जाहिर नहीं होने दिया गया था क्योंकि वो बहुत छोटा था। अब वो जाता है ये पता करने के लिए कि भाई ये एक्चुअली में सही न्यूज है, सही खबर है या उसे गलत जानकारी तो नहीं दी गई। और वहां उसे मिलते हैं former I A S officer Mithun Chakraborty ji, Brahmadatt का किरदार जिन्होंने किया है, उनकी वाइफ लक्ष्मी जी, और दूसरे उनके जो दोस्त रहते हैं सब, जिनके रोल्स में आपको नजर आएंगे Puneet issar जी, अतुल श्रीवास्तव और प्रकाश बिलावड़ी, ये इनके पूरे दोस्त हैं। और ये बताते हैं, डिस्कशन में बताते हैं Darshan Kumar को कि कैसे उसके परिवार के साथ ये भयानक कृत्य हुआ था उस काली रात को, उन्नीस जनवरी उन्नीस सौ नब्बे की काली रात को। पहले तो Darshan Kumar विश्वास नहीं कर पाता है, वो कंफ्यूज हो जाता है क्योंकि उसे ब्रेन वॉश करने की कोशिश की जा रही है प्रोफेसर मेनन के द्वारा, राधिका मेनन के द्वारा, Pallavi Joshi के द्वारा उसे ब्रेन वॉश करने की कोशिश की जा रही है आजादी के नाम पे। जे एन यू के भी जो आंदोलन है वो दिखाए गए हैं कि किस तरह से फर्जी तरीके से आजादी आजादी के नारे लगाए जाते हैं, भारत तेरे टुकड़े होंगे के नारे लगाए जाते हैं, किस तरह से फर्जी वामपंथ फैलाया जाता है पूरे देश में आजादी के नाम पे। जब Darshan Kumar को रियलिटी का पता चलता है, क्या चेंज उसमें आता है, और जो चेंज उसमें आता है तो वो क्या कॉलेज लौट कर, वापस कॉलेज लौट कर अपने अंदर जो चेंज आया है वो बताकर औरों को भी चेंज कर सकता है या नहीं, इसके लिए ये फिल्म देखनी चाहिए आपको। तो इस फिल्म के बारे में कुछ और भी बातें बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको दिखाना चाहूंगा एक और क्लिप, ऑडियंस का एक और रिएक्शन की क्लिप जो इस फिल्म को देखने के बाद हुई। ये क्लिप आपको मेरे जो मैंने ट्रेलर का रिव्यू किया था इस फिल्म के उसमें भी मिल जाएगी, लेकिन ये मैं फिर से दिखा रहा हूं जिससे आप ऑडियंस का रिएक्शन एक और अलग तरह से देखें। जो आपने शुरुआत में मैंने वीडियो दिखाया क्लिप वो भी देखा, अब ये भी देखिए आप। उसके बाद फिल्म के बारे में कुछ और बातें भी बताता हूं।
So there was a line during the movie that said, broken souls don't speak, they need to be heard. So thank you so much for making all of us heard. So there's a story. In the very beginning, there was like, you showed Shiva how he runs and then he hides and then he sees a woman being killed right in front of her. So I have experienced that when I was a kid. I have seen a woman being shot in front of my eyes with A K forty-sevens over there. So I was a small kid. So thank you for making this. Thank you for showcasing this. And as you said, knowledge is the only tool. So that's, that was the only tool we had. When we left Kashmir, I was small kids when we left. Our parents, the only thing that they gave us was knowledge. And just because of that knowledge, I'm standing over here right now. So thank you once again for making this movie. Thanks a lot.
तो उम्मीद है इस क्लिप देख के भी आपको पता चल गया होगा कि लोग कितना रिलेट कर पाए हैं इस फिल्म से, स्पेशली वो लोग जिनके साथ ये सब हो चुका है। खैर फिल्म के बारे में और बताता हूं। ये फिल्म जो है दरअसल ऑडियंस को, हम सबको दो हिस्सों में बांट देगी। एक साइड वो लोग हैं जो वाकई में सच्चाई जानना चाहते हैं कि हुआ क्या था, और एक साइड वो लोग होंगे जिनकी आंखों पे सालों से काला चश्मा पहना दिया गया है और उन्हें सिर्फ यही बताया जा रहा है कि ये हुआ था, वो हुआ था, ये हुआ था, वो हुआ था, और उस काले चश्मे को पहना के आजाद भारत के सबसे बड़े कुकृत्य को अंजाम दे दिया गया था। ये दो ऑडियंस में फिल्म बंट जाती है। और एक फेमस डायलॉग इस फिल्म के बाद ये फेमस होगा जो मिथुन दा कहते हैं, जब लाखों लोगों को उनके घर से बेघर करके मार दिया जाए तो उसे एक्सोडस नहीं जेनोसाइड कहते हैं। जो मैंने पहले बताया कि इसे मैं जेनोसाइड क्यों बोल रहा हूं, इसलिए बोल रहा हूं। मिथुन दा का ये डायलॉग है इस फिल्म में और ये रोंगटे खड़े कर देगा आपके। The Kashmir files हमें एक और फिल्म की याद भी दिलाती है जो यहूदियों पे किए गए अत्याचार पर आधारित थी। फिल्म का नाम था स्किंडलर्स लिस्ट। इस फिल्म का एक और डायलॉग भी है जो अतुल जी बोलते हैं, जो एक फ्रेंड का किरदार निभा रहे हैं, उसमें जर्नलिस्ट हैं वो वो बोलते हैं कि यहूदियों ने एक ये काम किया कि दुनिया को यहूदियों ने कभी ये भूलने ही नहीं दिया कि उनके साथ क्या हुआ था, यहूदियों के साथ क्या हुआ था। और हम लोग की प्रॉब्लम यह है कि दुनिया से जितना छुपाया जा सके छुपाया जा रहा है कि असली में कश्मीरी पंडितों के साथ क्या हुआ था। और मुझे यकीन है कि जैसे अगर आपने स्किंडलर्स लिस्ट देखी है और देखने के बाद यहूदियों पर अत्याचार कैसे हुआ, आपको फिल्म याद रहेगी। Kashmir files देखने के बाद भी आपको ये फिल्म याद रहेगी, the Kashmir files. इसके अलावा ये फिल्म सिर्फ उन्नीस सौ नब्बे की उस काली रात के बारे में ही नहीं बताती, उस काली रात के बाद उसके आफ्टर इफेक्ट्स क्या हुए, उससे रिलेटेड लोगों की जिंदगी में क्या असर पड़ा, इससे भी बहुत गंभीरता से बताती है। और यह भी बताती है कि कैसे कुछ लोग आज भी उस चीज को सच मानने के लिए तैयार नहीं है। मेरे हिसाब से तो ये फिल्म जो है एक करारा तमाचा है ऐसे लोगों के ऊपर जो आज इंटॉलरेंस इंटॉलरेंस का जो है रोना गाते रहते हैं, लेकिन उस समय जब इन कश्मीरी पंडितों पर अत्याचार हो रहे थे तब मुंह पे ताला लगा के ये लोग जो है बैठे हुए थे। ये फिल्म एक करारा तमाचा है उन लोगों के गाल पर भी जिनको अपने इस आजाद भारत देश में रहने से भी डर लगता है और आजादी आजादी का रोना करते रहते हैं। ये फिल्म एक करारा तमाचा है उन लोगों पर भी जो इस देश को लिंचिस्तान कहते हैं, शर्म आनी चाहिए आप लोगों को। ये एक करारा तमाचा है उन लोगों पे भी जो उनको ये समझ में नहीं आता कि उनके जीवन में सुख है, उनको अपने जीवन में दुख ही दुख नजर आता है और वो ये सोच ही नहीं पाते कि किस लेवल का दुख इन कश्मीरी पंडितों ने उठाया होगा। इस फिल्म का कोई भी सीन आपको हल्का नजर नहीं आएगा। बहुत वर्षों बाद एक ऐसी फिल्म आई है जिसका कोई भी सीन आपको ये नहीं लगेगा कि बहुत ही हल्का है, बहुत ही लाइट है। बहुत ही सीरियस तरीके से ये कश्मीरी पंडितों की उस हिम्मत को भी दिखाता है जो हिम्मत उनमें है कि हम अपने घर कश्मीर वापस लौट सकेंगे। ये उम्मीद है, ये हिम्मत है, उस उम्मीद को बहुत मजबूती से ये फिल्म दिखाती है। और इस फिल्म की शूटिंग के दौरान भी जो इसके एक्टर हैं अनुपम खेर सर, उन्होंने भी एक इंटरव्यू में कहा था कि ये जो पुष्कर नाथ का कैरेक्टर है वो उनके लिए एक तरह से पर्सनल ही था, क्योंकि वो खुद भी एक कश्मीरी पंडित हैं और उन्होंने ये सब अत्याचार देखे हुए हैं उन्नीस सौ नब्बे में क्या हुआ था। तो अब इस रिव्यू को आगे और बढ़ाने से पहले मैं आपको अब एक और क्लिप दिखाना चाहूंगा जो ऑडियंस का रिएक्शन था इस फिल्म को लेके। ये तीसरी क्लिप है, दो आप देख चुके हैं, ये तीसरी देखिए। ये क्लिप भी मैंने अपने पिछले ट्रेलर के रिव्यू में जो है अपलोड किया था, लेकिन इसमें भी फिर से अपलोड कर रहा हूं ताकि आपको ये देख पाए। ये क्लिप देखिए, उसके बाद रिव्यू को आगे हम कंटिन्यू करेंगे।
Please, please come here. I'm your brother. Come here. Please, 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 please,
Thank you.
The story needed to be Please told. Please come.
तो उम्मीद है आपने एक क्लिप देखी होगी, बहुत अच्छे से देखी होगी, समझा होगा ऑडियंस का एक और रिएक्शन। और खैर रिव्यू को आगे बढ़ाते हैं। इस फिल्म से उन लोगों को तो स्पेशली दूर रहना चाहिए जो नकली वामपंथ में बिलीव करते हैं, जो सच्चाई को जानना ही नहीं चाहते, जो ब्रेन वॉश्ड है, उन लोगों को इस फिल्म देखने से दूर रहना चाहिए। और मैं तो कहता हूं अगर आप ये रिव्यू देख रहे हैं तुरंत ये वीडियो बंद कर दीजिए। अगर आप इन तीनों में से किसी भी चीज का समर्थन करते हैं, नकली वामपंथ का समर्थन करते हैं, आप सच्चाई जानना चाहते नहीं है कि क्या हुआ था, या आपको इस देश में रहने से डर लगता है, या आपको आजादी चाहिए, तो इस वीडियो को कृपया ना देखें, हटा दें, कोई और वीडियो देखें या जाके आप वो चैनल देखें। रिव्यू से भटक गया था, माफ कीजिएगा। तो ये फिल्म का हर सीन आपको अपने आप से बांधने पर मजबूर कर देगा। आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि किस लेवल का दुख, किस लेवल का अत्याचार कश्मीरी पंडितों ने देखा है और भोगा है। तो ये तो था फिल्म का स्टोरी लाइन और ये किस तरह से फिल्म बनी है, कैसे बनी है, क्या बताती है। अब हम बात करें इस फिल्म में जितने भी किरदार हैं उनकी एक्टिंग की। सबसे पहले बात करेंगे Anupam Kher सर की, नेशनल अवार्ड विनर तो है ही, और एक एक एक्टर की, Anupam Kher सर की बात करने से पहले मैं बताना चाहूंगा इतने सारे एक्टर्स हैं, सारे सब ऑलमोस्ट सब के सब नेशनल फिल्म अवार्ड विनर, तो इनसे आप खराब एक्टिंग की उम्मीद कर ही नहीं सकते। फिर भी Anupam Kher जी की एक्टिंग की बात करें तो ये आपको Anupam Kher सर की जीवन की सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस लगेगी। तकरीबन साढ़े पांच सौ फिल्मों में उन्होंने काम किया है, उसमें से आपसे आपने जितने भी देखी हो सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस आपको लगेगी, अनलेस आपने सारांश अगर नहीं देखी तो सारांश जाके देखिए। क्या सारांश में इतने जवान थे Anupam Kher सर और अपने बेटे के मरने के बाद एक पिता की आ, कैसे जीता है उसके रोल को जीवंत कर दिया था Anupam Kher सर ने। तो अगर सारांश नहीं देखी आपने तो ये रोल Anupam Kher सर का आपको उनके जीवन का बेस्ट लगेगा। सारांश देखी है तो आप दोनों को बराबर ही पाएंगे। इसके अलावा जो दूसरी एक्टर हैं Pallavi Joshi, Vivek agnihotri जी की वाइफ, उन्होंने भी इतनी दमदार एक्टिंग की है, वो भी एक नेशनल अवार्ड विनर है और उन्होंने इतनी दमदार एक्टिंग की है कि आप उनसे नफरत करने पर मजबूर हो जाएंगे। जी हाँ, उन्हें एज अ एक विलन दिखाने की कोशिश की गई है जो सबका ब्रेन वॉश करती है, सबको गलत इंफॉर्मेशन दे दे के ब्रेन वॉश करती है और आजादी आजादी के नारे लगवाती है ए एन यू में। तो इतना दमदार प्ले किया है कि नफरत करने पर मजबूर हो जाएंगे। तो अगर आप उनसे नफरत करने पर मजबूर हो रहे हैं, और लिटरली मैं देख रहा हूं आज सिनेमा हॉल में मैं देख रहा था, लोग इतनी गालियां दे रहे थे उनके कैरेक्टर को, इतनी गालियां दे रहे थे कि आप पूछिए मत। तो इसका मतलब उन्होंने अपने किरदार को पूरी तरह जी लिया है। जब लोग आपसे नफरत करने लगे आपके रोल से, आपकी एक्टिंग में, तो आपका किरदार जीवंत हो गया है। इसके अलावा सपोर्टिंग रोल्स में जितने भी एक्टर्स हैं सारे नेशनल अवार्ड विनर्स हैं। हमारे Mithun Chakraborty थी फॉर्मर I A S के रोल में जिस तरह से उन्होंने निभाया है, अपनी आंखों के सामने अत्याचार उन्होंने देखा, उसे जिस तरह से वो एक्सप्रेस करते हैं पूरे इमोशंस के साथ, वो उनके किरदार से आपको प्यार हो जाता है, उनकी मजबूरी आप समझ पाते हैं कि क्या रही होगी उस समय। इसके अलावा जो दर्शन कुमार की मां का रोल जिन्होंने प्ले किया है भाषा शुमली, उनके किरदार में भी आपको एक गजब का ठहराव नजर आएगा, जो ये बताता है कि वो कितनी कमाल की परफॉर्मर है। जितना भी स्क्रीन टाइम मिला है पूरा न्याय किया है उसके साथ। इसके अलावा बाकी के रोल्स में भी Puneet issar, अमोल जी और प्रकाश जी बहुत बढ़िया दमदार किरदार निभाते हुए नजर आते हैं। अब फाइनली बात करेंगे दर्शन कुमार की। दर्शन कुमार मैं कह सकता हूं इस फिल्म के बाद इस साल हो सकता है उन्हें नेशनल अवार्ड मिल जाए। अपने करियर की बेस्ट परफॉर्मेंस दी है उन्होंने। स्पेशली अगर आप ये फिल्म देखने जा रहे हैं तो लास्ट सीन में जो दर्शन कुमार स्पीच देते हैं, उस स्पीच को, उस टोटल सीन को Scene of the year का अवार्ड मिलना चाहिए। एक एक फैक्ट्स, एक एक लॉजिक इतना शानदार तरीके से बताते हैं। हालांकि ये फिल्म की राइटिंग मजबूत है, लेकिन सिर्फ राइटिंग मजबूत होने से नहीं होता, एक्टर को उसमें एक्ट करना पड़ता है, परफॉर्म करना पड़ता है। Darshan Kumar ने जो एक्टिंग की है पूरी फिल्म में, उनके इमोशन से एक कंफ्यूज्ड यूथ, एक हरा हुआ यूथ, एक क्यूरियस यूथ और उसके बाद आखिरी में एक सशक्त यूथ, एक नॉलेजेबल यूथ जो समाज की सच्चाई समाज के सामने रखने की कोशिश करता है। सभी तरह के इमोशंस में, एक्सप्रेशंस में Darshan Kumar ने बहुत दमदार एक्टिंग की है और ये बता दिया है कि ये रोल सिर्फ वही कर सकते थे। इसके अलावा जो टेररिस्ट के किरदार में नजर आए हैं चिन्मय मंडलेकर और सौरभ वर्मा, उनकी एक्टिंग भी इतनी दमदार है कि उनसे तो आपको Pallavi Joshi से ज्यादा नफरत होगी, जिस तरह से दुर्दांत तरीके से उनका रोल दिखाया गया है और जिन आतंकवादियों का वो कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं इतना बखूबी निभाया है कि आपको सच में लगेगा कि क्या यही दो आदमी थे असली में जिन्होंने उन्नीस सौ नब्बे में इतने सारे लोगों का कत्ले आम किया था। तो एक्टिंग के बाद अब म्यूजिक की बात करें तो म्यूजिक इस फिल्म में जो है, इस फिल्म में कोई भी गाना नहीं है और ये लाजमी भी है क्योंकि फिल्म एक ऐसे मुद्दे को उठाती है, इतने सीरियस मुद्दे को उठाती है कि उसमें गाना डालने का कोई सेंस बनता नहीं था। लेकिन फिर भी जो बैकग्राउंड म्यूजिक जो है वो फिल्म के साथ साथ चलता है और फिल्म की जो स्टोरी है उसको एक बैलेंस प्रदान करता है, जो कि एक बहुत बढ़िया बात है। और आखिरी में बात करूं ओवरऑल फिल्म की तो यही कहना चाहूंगा कि फिल्में जो हैं समाज का आईना होती है और अगर वो आईना साफ हो तो समाज का पूरा लेखा जोखा आपको उनमें दिख जाता है। लेकिन कश्मीर मुद्दे के नाम पर कुछ कबाड़ा फिल्में बना के उस आईने को गंदा कर दिया जाए और दिखाया जाए तो लोगों में कंफ्यूजन होता है। लेकिन the Kashmir files ऐसी नहीं है, पूरे आईने की तरह, साफ आईने की तरह आपको पूरा चित्र दिखाती है और ये बताती है कि अब इंतजार है लोगों को एक ही चीज का, कश्मीरी पंडितों को जो जस्टिस, जिस जस्टिस की वो उम्मीद कर रहे हैं, जिस जस्टिस के लिए वो तीस साल से जी रहे हैं, वो जस्टिस उन्हें कब मिलेगा। सारी जिंदगी ह्यूमन राइट्स का रोना रोने वाले लोग, ये तथाकथित लिबरल्स लोग ऐसे मामलों पे चुप क्यों हो जाते हैं, आंखों पे पट्टी क्यों चढ़ा लेते हैं, मुंह में सील क्यों लगा लेते हैं? ये फिल्म यही सवाल पूछती नजर आती है। क्या ये लोग सिर्फ एक कैंडल मार्च या कुछ रैलीज डिजर्व करते हैं? जो दर्द इन्होंने देखा है, क्या इन्हें न्याय नहीं मिलना चाहिए? क्या कैंडल मार्च और रैलीज निकालने से या इनकी कहानियां सुनाने से बात बन जाएगी? ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, इनको न्याय मिलना ही चाहिए। और इस फिल्म को देखकर जब आप सिनेमा हॉल से बाहर निकलोगे ना, तो आपके मन में इतने सवाल होंगे, आपका मन दुखी होगा, आपका मन क्रोधित भी होगा उन लोगों के लिए जिन्होंने इन कश्मीरी पंडितों पे अत्याचार किए हैं। और मैं तो प्रैक्टिकल आज देख के आया हूं सिनेमा हॉल में, हर सीन पे जो तालियां बजी हैं, एक तो इसके डायलॉग्स इतने शानदार लिखे गए हैं, हर सीन पे जो तालियां बजी हैं लोगों ने उत्साह के साथ तालियां बजा रही हैं। और फिल्म खत्म होने के बाद मेरे थोड़े सी दूर सीट पे अंकल और आंटी एक कपल बैठे थे, ओल्ड एज कपल थे, शायद कश्मीरी पंडित रहे होंगे। लिटरली जो हमने क्लिप्स में देखा कैसे लोग रो रहे हैं, बिल्कुल वैसे ही रो रहे थे। कुछ लोगों ने संभाल लिया है, वो रोते रोते कहना चाह रहे कि जो एग्जैक्टली इस फिल्म में दिखाया गया वही हमने देखा है कश्मीर में होते हुए, हमारी आंखों के सामने देखा है कैसे लोगों को मारा गया, जो गोली घुसने का एक बताया गया इस फिल्म में, अब मैं ज्यादा स्पॉइलर नहीं दूंगा, लेकिन इस फिल्म में बताया गया कि जब किसी को मारा जाता है तो कैसा लगता है, और जिसने देखा है सिर्फ वही बता सकता है कि वो कैसा था। तो जो अंकल आंटी बैठे थे उनके रोना देखकर मुझे ऐसा लग रहा था कि कैसा मंजर रहा होगा जब उन्होंने अपनी आंखों के सामने किसी को, किसी इंसान को इंसान को मारते हुए देखा होगा। तो आप समझ सकते हो कितना ज्यादा रिलेटेबल ये फिल्म है। और इस फिल्म को देखने से पहले मुझे भी नहीं पता था कि कश्मीर का नाम ऋषि कश्यप के नाम पे पड़ा है। जी हाँ, उन्होंने तपस्या की थी, कश्मीर का नाम ऋषि कश्यप के नाम पे ही है। और मैं कसम से आपको बता रहा हूँ, जब आप कश्मीर के जो ड्रोन शॉट्स उसमें दिखाए गए हैं, ऐसी सुंदरता आप कश्मीर के देखेंगे। हालांकि मैं तो कश्मीर खुद गया हूँ, पिछले साल ही मैं जब लद्दाख टूर पे था तो मुझे कश्मीर जाने का मौका मिला। इतनी खूबसूरत जगह मैंने अपने जीवन में कभी नहीं देखी थी। तो और इस फिल्म में जो कश्मीर के ड्रोन शॉट्स दिखाए गए हैं, आपको लगेगा कि यार इतनी खूबसूरत जगह का इतना बुरा हाल कर दिया इन लोगों ने, ये कैसे कर सकते हैं ऐसा। ऐसे कई सारे फैक्ट्स हैं जो हमें नहीं पता थे, मुझे भी नहीं पता थे, इस फिल्म को देखने के बाद आपको पता चलेंगे। तो मेरा तो यही कहना है, इस फिल्म को हर भारतवासी का देखना जरूरी है। अगर इस फिल्म को आपने नहीं देखा तो आपका फिर फिल्में देखने का कोई मतलब नहीं रह जाएगा। ये आंखों पे लगा हुआ काला चश्मा उतारने वाली फिल्म है। जाइए फिल्म देखिए और मेरा ये रिव्यू आपको कैसा लगा बताइएगा। और पहली बार मैं अपने जितने वीडियोस डाले नहीं बोला है, पहली बार बोल रहा हूं, इसे लाइक कीजिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। पहली बार बोल रहा हूं, लाइक और सब्सक्राइब ना करिए, लेकिन इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए कि उन सभी लोगों तक ये बात पहुंचे कि क्यों उन्हें यह फिल्म देखनी चाहिए। और जाते जाते इस फिल्म का ही एक डायलॉग आपको सुना के जा रहा हूं। मिथुन दा का डायलॉग था कि कश्मीर को लोग जन्नत कहते हैं, लेकिन उसी कश्मीर में जिहाद करते हैं जन्नत जाने के लिए। आज के वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद।